Hello friends, welcome to my channel gardening and birds. आज हम बात करने वाले हैं केले के छिलके की खाद कैसे बनाई जाए। केले के छिलके से खाद दो तरीके से बनती है, एक बनता है liquid fertilizer और दूसरा बनता है ड्राई फर्टिलाइजर। तो अपन दोनों ही तरीकों के बारे में आज इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर स्किप करेंगे तो कोई जानकारी आपसे छूट सकती है। कुछ यूट्यूबर यहाँ पर कहते हैं कि ये जो banana peel fertilizer, liquid fertilizer बनाते हैं, ये पौधे में फंगस पैदा करती है, इसे बिल्कुल नहीं डालते। जो भी यूट्यूबर दिखाते हैं उसे इसे डालते नहीं है। बट मैं आपको आज प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। अपने मेरे प्यारे पौधे हैं, जैसे अनार का बोनसाई पौधा है, केले का बोनसाई पौधा है और गवावा का बोनसाई पौधा है, उस पर मैं आपको डाल के प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। तो मेरे साथ वीडियो पे बने रहिएगा, एंड तक देखिएगा वीडियो। तो अपन क्या करने वाले हैं, अभी केले के छिलके की छोटी छोटी कटिंग कर लेंगे। मैं इसे चार या पाँच गमलों के लिए बना रहा हूँ, तो आप भी इसे दो या तीन केले के छिलके ले लें और आसानी से इसे कैंची के द्वारा कट कर लें। छोटा छोटा पीसेस में कर लीजिए और इसे हम एक पानी का बॉल लेंगे, इस बॉल में इसे हम डाल देंगे। चलिए, इस तरीके से कट करने के बाद हम इसे पानी के बॉल में डाल देते हैं और डालने के बाद इसे आप ढक कर रखिएगा और सनलाइट में नहीं रखिएगा, इसे छायादार जगह पे आपको रख देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे देखते हैं कि क्या होता है। सात दिन ढकने के बाद आप देख रहे हैं, मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये है banana peel fertilizer. सात दिनों के बाद बिल्कुल जो केले के छिलके के अंदर पोटेशियम की मात्रा थी, नाइट्रोजन, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की मात्रा थी, वो सारे पानी पे चले गए हैं। आप देख रहे हैं केले के छिलके छिलके हल्के सड़ने लगे हैं, वो सड़े नहीं हैं, वो अपना रंग छोड़ चुके हैं और जितने भी पोटेशियम की मात्रा है वो सब पानी में मिल चुकी है। और बिल्कुल लिक्विड जो है फर्टिलाइजर जो बना हुआ है इसके अंदर, वो बिल्कुल गाढ़ा है। तो इसे अपन क्या करेंगे, इसे अपन छान लेंगे। छान करके अपन जो केले के छिलके हैं, पील है, उसके उसे अलग कर लेंगे और जो liquid fertilizer जो बन के बाहर आएगा उसे हम अलग कर लेंगे। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा आपको कि liquid fertilizer में जो banana peel का बना हुआ है, इसमें पोटेशियम की मात्रा बहुत अधिक होती है, बयालीस परसेंट होती है, जो पौधे के लिए बहुत अच्छा है। जो पौधे फल और फ्रूट्स देते हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा, जैसे मोंगरा का फूल, गुलाब फूल, टमाटो, ये सब के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। तो बिल्कुल भी इस बात को मत मानिए आप कि इसमें फंगस लगता है पौधे पे। फंगस तब लगता है जब आप केले के छिलकों को डायरेक्टली मिट्टी पे खोद के लगा देते हैं। केले के छिलके को, वो फंगस पैदा करती है पौधे पे। Banana peel fertilizer, liquid fertilizer बिल्कुल भी फंगस पैदा नहीं करती है। तो इसे देखिए अपन छान लेंगे। आप देख रहे हैं कितना गाढ़ा लिक्विड बना हुआ है ये। तो आप डायरेक्टली केले के छिलके को मिट्टी पे ना दबाएं, पहले उसे आप liquid fertilizer बना लें, या मैं दूसरा तरीका जो अभी बताने वाला हूं आपको, ड्राई फर्टिलाइजर, वैसा बना के यूज़ करें। नाइट्रोजन की मात्रा बहुत कम होती है। कुछ वीडियो ये वाले यही बताते हैं कि इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत कम होती है। ठीक है, नाइट्रोजन की मात्रा कम होती है, नाइट्रोजन की मात्रा होनी भी नहीं चाहिए ज़्यादा, क्योंकि ये नाइट्रोजन क्या करती है, पौधों में पत्तियाँ ज़्यादा लाती है, फूल और फ्लावर जो है, फ्रूट और फ्लावर बहुत ही कम लाने देती हैं। इसलिए जो मात्रा अपने को चाहिए नाइट्रोजन की पौधे को, वो ऑलरेडी काउडंग और वर्मी कंपोस्ट से उनको मिल जाती है।
तो चलिए फ्रेंड्स, आप भी इसे अच्छी तरीके से छान लीजिएगा। मैंने देखिए इसे छान लिया है और ये आप देख रहे हैं इनका कलर चेंज हुआ, पोटेशियम मिला हुआ liquid fertilizer. इस liquid fertilizer को हम डायरेक्टली पौधे पे यूज़ नहीं करेंगे। जितना आपको liquid fertilizer दिख रहा है इससे डेढ़ गुना पानी आपको इसमें मिला देना है। और ये जो केले के छिलके आप देख रहे हैं, पील जो निकले हुए हैं, इसको आपको बिल्कुल फेंक देना है, इसको इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इसके जितने भी रस हैं इसे हमने उस पानी पे खींच लिया है। तो चलिए अपन इसे इधर रख देते हैं। इस banana peel fertilizer को आपको पानी में मिक्स करके ही लगाना है। तो मैं इसे एक बाल्टी पे ले लेता हूँ और जितनी मात्रा ये बाल्टी पे मैं डालूंगा उससे डबल या डेढ़ गुना आप कर सकते हैं, उतनी पानी इसमें आपको मिलाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे बाल्टी पे यहाँ तक आया है, आपको यहाँ तक मतलब डबल या डेढ़ गुना आप इसमें पानी मिला लें और इसे आसानी से आप उपयोग कर लें। मैं आपको दिखाऊंगा प्रूफ के साथ कि मैं अपने पौधे पर इस फर्टिलाइज़र का उपयोग करने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे अपन अपने पौधे पर यूज़ करते हैं। इसके लिए मैंने एक छोटा सा गिलास लिया है। ग्लास में इसमें पानी मैंने ऑलरेडी liquid fertilizer पे मिला लिया है। अब इसे अपन पौधे पर यूज़ करने वाले हैं। ये मेरा banana का बोनसाई पौधा है जिसे मैंने करीबन डेढ़ महीने पहले ही लगाया था। ये है गवावा का बोनसाई। इस पर इस पर भी अपन उस फर्टिलाइज़र को यूज़ करने वाले हैं क्योंकि ये सारे फलदार पौधे हैं। इसकी ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पोटेशियम। तो चलिए फ्रेंड्स, अब अपन बात कर लेंगे दूसरे तरीके के बारे में। दूसरा तरीका है कि जो banana के पील्स हैं उसे आप बारीक कट कर लें, जिसे बोलते हैं banana peel ड्राई फर्टिलाइज़र। बारीक कट करने के बाद इसे आप धूप में सुखा लें अच्छे से। पंद्रह से बीस दिन लगेंगे, बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। ड्राई होने के बाद इसे आप मिक्सी से पीस लीजिएगा। गौर कीजिएगा कि ड्राई हो जाए अच्छे तरीके से। देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई है। सुखाने के बाद, ड्राई होने के बाद इसे आप मिक्सी से पीस लीजिएगा तो ये बिल्कुल इस तरीके से banana peel का जो है ड्राई फर्टिलाइज़र तैयार हो जाएगा। बिल्कुल चूर्ण की तरह दिख रहा है ये।
फ्रेंड्स, इसे आपको केवल इतना ही, जितना मैंने अपने हाथों पर उठाया है उतना ही आपको किसी भी पौधे पर हल्की गुड़ाई करके इसे आपको डाल देना है और मिट्टी से ढक देना है। उसके बाद आपको इसे पानी दे देनी है। ठीक है फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चले फ्रेंड्स, और हाँ, कमेंट्स जरूर कीजिएगा अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो। चले फ्रेंड्स, बाय।